इक उवंकार सतनाम करता हुरुख निरभो निरवे पकाल मूरत अजोने से भंगुर प्रसाद हर अमरत वेले वर्ते का बीजिया भगत खाये खर्च रहे निखुटे नाम अमरत वेला सच नाम वड़े आई वीचाश धन्गुर गुरंद साब जी महराजदी बाणी ने अमरत वेले दी अपनी एक महानता अपने बोला दिश अपने शवदा दिश दरसाई दरसल देखिया जाए परकिर्ती ने जो सड़े स्रीर दी ये सिरजना कीती है इस दिच रूत दा ते वकद दा अपना प्रभाव है मुस्मे खिजा चारों पासी प्राकर्तिक मंडल अदास दिखाई दे। जडरे ने पत्ते और चल रही हैं ने हमावा डोल दी है इस शााखा अपना शिंगार बदल रही हैं उदास दिखाई दे निया नगन दिखाई दे रही हैं ए शाखा द्रखा मीन हो बहो मनुखते मन दी पर किरती दी पुझ इस तरह इंग जो है देखर नो मिल दीए जर्रा जर्रा पत्ता पत्ता खिड़े आओ जाए मौसमे बहार है धर्ती ने मानों बड़ा संदर शिलार कीता है किदरे पीले रंग दा किदरे गुलाबी रंग दा किदरे चिटे रंग दा इतने सुंदर शिलार मेई वस्तर धर्ती दा चपा चपा सुहामना हो जादा ए मौसमे बहार मनुखते मन देते लिए अपना एक खास असर पंदर गर्मी दी रुत आ गई है मन दी हालत कुछ और हो गई है ठंड आ गई है श्रीर ठिटर रहा है तो रुत तो हों और समें दों मन प्रभावत है तन प्रभावत है सरदी आ गई है सनु कपड़े बदलने पैंदेने मोटे कपड़े गर्म कपड़े लबने पैंदेने और गर्मी मजबूर कर दें दिए गर्म कपड़े आनों एक पासे करन थे खूबहू जो समा है दिन दे चार पैर राच दे चार पैर जिते रुत दा असर है मोसम दा तन ते मन ते असर है उते चार पैराँ दा जिसमों समा कहें देने वकत कहें देने इसलावी मन देते तन देते अपना प्रभाव है आद कालतों संत जनादी पकड़ दिछ आई एक गल कि राद ता जो चौता पैर है अगर मनुक समय से वाकई राद दे पहले पैर दे अन्त होंदें होंदें सौंग गया है तो श्रीर दी नें राद दे चौते पैर दे अरंब होंदें संपूर नो जांदे अक्षा खुल जांदे जाने एगल वक्री है अगर मनुक समय दे मताबक सुता नहीं तो फिर मुश्किल है कि अमरत वेले ये उट सके वक्त सिर सौंग है नियम पूरवक तो परकिरती जगा दे दिए असी देखने हैं परकिरती पंचियानो जगा दे दिए पंचियानो जगा दे दिए क्यूंके उना दी नेन सवावक है प्राकिरतिक है राद दे पहले पैर दे अन्त होंदेयान चिडियान पंचियान पंचियान पशो ग्रीबन-क्रीबन सोजान दे राद दा चौथा पैर अरंब होया है चैचाहन दे पंचियान उठ बैठ देने गववा उठ बैठ दियाने, बच्रे बोलन लग पैंदेने गववा दे, सारे दा सारा पशूपक जगत समें तो प्रभावत है, वकत सुलन दा है, वकत जगा देंदा है, मुनुख ने अपने नेद नो प्राकृतिक नहीं रहन दिता, और किदरे किदरे अपने जागन नो भी प्राकृतिक नहीं रहन दिता, वैसे कि देखे आ जाए, एदा खान पान पैरान भी प्राकृतिक नियम दे मताबक नहीं है, यही कारण है, कि जैसे मनुख प्रकृतिक तो दूर होंदा गया, प्रमात्मा तो भी दूर होंदा गया, प्रमात्मा दे निकट आन लई, इसमें परकिर्ती दे निकट आनाई पैगा परकिर्ती दे प्रभाहों नो कबूल करनाई पैगा और ओदी नियम आवली नो जिन्जगी दा अंग बनानाई पैगा तो बहुत पुराणे समेतों जो अध्यात्मक चिंतन करदेशन हर वक्त मनमल जिनादी घोल रेंदी सी मन दी सादना ते तल ते जीन वाले अंतर मुखी पुर्ष उनादी पकड़ दे चाया रात दा चौथा पैर भजन लई बड़ा सहाएक है बहुत सहाएक है मदद करता है के जने ढंगनाल भोजन कीता होए रात न तो भोजन आलस पैदा करके नीद लेंदा है ये नीद उस भोजन नो पचा देंदी ये और जब नीद पूरन तोरते पचा देंदी ये भार हलका होंदा है आलस मद्दम होंदा है ये जाक पेंदा है दुबारा शरीर नो भोजन दी लोड़ है ते हुन श्रीर नू भजन दी लोड़ है, मन भजन वी चानद है, इस समा किन ने सो लुकमे दिन दे, ते एक लुकमा सुबह दे, सारी दिन दी साधना, ते अमरत वेले दे एक पल दी साधना, बराबर हो जिन दी, समा मदद करदा है, धन्गुर नानिक देव जी महराई ते साफ केंदे ने, जे एक होए ता उगवे, रुती हों, रुत होए, एक ते बीज ठीक होए, मुकमल होए, और बीजन वाली रुत भी ते चाहिए दिये, मुसम दे अनकूल जो किसान बीज नहीं बीजदा, सही धांग नाल उपर फुल्लत भी नहीं होगा, वो पूरन फसल नाल अपने घर दे कोठे भर भी नहीं सकेगा, तो ए जो रात दा चौता पैर है, इसनु सड़े देश दे प्राचेन सनातनी रिशियाने केहा, ए ब्रह्म महूरत है, ब्रह्म दे चंतन दा समा है, ब्रह्म नल जुडन दा वकत है, इसनु धन गुरुनामिक देवजी महराज ने अमरत वे लाख है, ऐसा समा जद अमरत दी बर्शा हो रही है, इसनु इसलाम बे महान बानी मौम्मत साब ने किया अलल सुभा, अल्ला दी सुभा, अल्ला दी सुभे, ओ सुभा, जो सुभावक अल्ला नो चेते करा दें दिये, थोड़ी जियावी, किसे मनुकद अंदर अंतर मुखी होंदी जागरती है, तो एस समा बहुत मद्द करता है धन्गुरु नामदा सी महराज़दा फर्मान हर अम्रत वेले वत्ते का बीजेया भगत खाए खर्च रहे निकुटे ना अंतिश कर्मदी धरती देच जो अम्रत वेले नामदा बीज बोछड़दा है बरकता नाल जोलियां भर जाने हैं और लोग पर लोग अपना सुहिला कर लें दे इस समय जो जागे है और इस समय जो बंदगी इचलीन होया है दुनिया भर दे बंदगी देच पुगे होई पु जान देने अवतारी पुर्षवी जो है सदके जान देने भाई साव भाई नंद लाल ते केंदेने शवद कुरबान ने खाके राहे संगत दिले गोया हमीं बस आरजू कर एक कोई आरजू रह गये ये हे गुरदे अम्रत वेले जिडियां संगता थड़े मारकते चल पें द एक कदमा दी खाक मेंनु बणा वो कदम बड़े पावन है वो चाल वली महान है अम्रत वेले दी चाल गुरू दी तरफ दरसल प्रमातमा दी चाल है एक प्रमातमा दी तरफ चलना है और एक प्रमातमा तक पहुंचनदा एक महान वसील है भाई साब भाई नंद लाल ते इत जागरती पैदा हुई है उसने एक गल्स समझ लिए कि अम्रतवेले जो सुत्ता रह गया है मानों उदी नेंद हराम है वो हराम सोया है बेदारी अस्त जिन्दगी ऐसा हेवान शौक गोया हराम करदन आइंदा ख्वा बेशुदा थोड़ी जियामी बेदारी जागरती के सेद्य अंदर पैदा हुई है उस मनुखने आइंदा दे वास्ते है अम्रतवेले दा सोना मानों हराम कर चड़दा है भाव नहीं सोना शु जागदा है और अम्रतवेले तो लाब उठांदा है उस समय तो लाब उठांदा है भाव गुरदा सी ते एक प्रार्थना कर देन अकाल पुर्खरेगों आपके देने नक सिसलो सगल अंग रूम रूम कर काट काट सिखन के चर्ण पर वारी है यह परीपूरन प्रमात्मा मन दी ए भाव दशा बनी है कि पैर दी उगलियां दे नाखुन तो लेके है सिर्दे केसां तक नक सिसलो सगल अंग रूम रूम कर समुचे श्रीर दे रूम रूम दे टुकडे कर दिते जान मेरे श्रीर दे मेरी एचाहत मेरी एमंग फिर इना टुकडेह नो की करिये काट काट सिखन के चर्ण पर वारी है इना नो कट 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 के पुरजा पुरजा करके गुरू के जो सिखने उना दे कदमा तो सद्द के करो उत्हे निच्छावर करो फिर भी आखर मास्दे टुकडे के बचन गे ठी करिये आप अगान चलके केंदेने अगन जराए ताहें पीसन पिसाए ले उडे पावन होए अनक परकारी गे फिर मेरे मास्दे टुकडे आनू जला देना बचियां रेन जो हडियां उनानू पी देना फिर पवन राणी दे चर्नाच बेंदी करनी जोदरी करनी मेरी राखनो ते हडियां दे जर्यानो उडाके ले जाए आपके दिने अगन जराए ताहें पीसन पिसाए ले उडे पवन होए अनिक परकारी है तो पवन उडाके ले जाए आखर पवन हर वकत ते इस खाक नो और हडियां दे इस चूरे नो अपने को रखनी सकती किद्रे न किद्रे ते सुटेगी तो भाई जी के नहाँ ये सुटे पर किद्रे सुटे हैं जत कत सिख पग धरे गुरु पन्त प्राद ताहूं ताहूं मारग में भसं को डारिये जिद्र किद्रे किसे भी शायर देज किसे भी कस्वेच किसे भी थां ते सिख अम्रित वेले उठके सत्संग दी तरफ चल पे आए पमराणी नो कैना मेरी मास दी खाक ते हडियां दे चूरे नो उस दे कदमा दे च विचावे उस दे रस्ते दे च विचावे जत कत सिख पग धरे गुरु पंथ प्रात ताहूं ताहूं मारग में भसं को डारिये तहंपद पावकत चरं लिव लागी रहे दया के दयाल मोहे पतत उधारी ये परीपूरन प्रमात्मा इस्त्री के नाल मैं पतत दावी उधार हो जाएगा दरसल अमरत वेले गुरु दी दिशा और जान वाले मनुक दे कदम अतियंत पावं में महान है चाव नाल उमंग नाल जो समेश सत्संग दी तर्फ चल पे है जुड़के की इरतन सुन रहे है या बैठके वाहे गुरु मंता जब कर रहे है देवी देवते उस्तों फिदा जान देने कुर्बान जान देने सद्के जान देने भाई गुर्दासी ने इस संबंदिच जो एक पौड़ी दी रचना कीती है बेश कीमत है और बेमिसाल है आपके दिने चरणों दुक होई सुर्षरी तजबे कुंद जगत विच आई सुर्षरी गंगा मित एक एह कह रही है के गंगा ब्रम्मे दे करमंडल दा जल है विश्नु दे चरना दा जल है शंकर्दिया जटामा दा जल है ऐसा सड़े देश दे पर चलन है इस मित दा करमंडल दा पाणी विश्नु दे चरना दे डोले है ब्रम्मे ने ए जल आणके गिरे है शंकर्दिया जटामा ज और उस दे चौंटे निकली गंगा दीधार ठीक जैसे गंगाउत्री बहुत उच्चीक चोटी जद निकल दीए धारा छोटिया छोटिया जी लग दियाने वाकई जैसे शंकर्दिया जटामा उन और उना दे चौंट टपक राओया ए बूंद बूंद गंगादा जल खैर इस मित्वनों जो रूप दिता है भाई साव भाई गुर्दासी ने उकाबले शुनी दे चरणों दुक होई सुरसरी तजबे कुंठ जगत विच आई नौसो नदी निडिनवे अटसट पीरत अंग समाई इस प्रिथवी दे ते बारा मास वगन वालिया नदीया भाई गुर्दासी दी गिनती दे मताबक नौसो निडिनवे ने एक घट हजार जो बारा मास द्रिया बग देने भाई जी के इनने नौसो निडिनवे नदीया दे चाओं गंगा सिर्मोर है उस दे जल दी अपनी खूबी है हर नदी दा जल अलग अलग है हर थांदी वायो अलग अलग है हर जगा रेद दे जर्रे अलग तासीर रख देने एही कारण है कि जद कदी किसे दा कोई रोग आउश्दिया ना ठीक ना होवे तो पुराने हकीम कैदिता कर दे सन तो आबो हवा बदल ले पानी बदल ले हवा बदल ले टिकाना बदल ले और ऐसा देखन दे चाया है वा कई टिकानी दे बदल देया आब हवा दे बदल दे वो ठीक होया है हवा किसे श्रीर लई अमरित में हो सकती है जल किसे श्रीर लई अमरित में हो सकता है गंगा दा जल श्रीर लई इतना लाबकारी मने आ गया कि प्राचीन जो वैद सन्द, हकीम सन्द, श्रीर शास्त्री सन्द उना दी रसना तो निकलेअ ती अम्रत थे, येती श्रीर लई लाबकारी है दरसल आत्म चिंतन कन लई, अगर श्रीर ठीक नहीं तो फिर मन दा आत्म चिंतन करना भी कठन है ओक है शरीर दा स्वस्त होना लाजमी एक शर्त है कि शरीर नो स्वस्त रखन देच गंगा दा जल वाकई अमरत दा ही कम करदा सी एक महान और शदी दा कम करदा सी बहुत सारी होबिया इस विज़ देखियां गई है जड़ी बूटियां नल सपर्ष करदी होई एधारा जड़ मैदानी इलाके देच आम दी है तो जड़ी बूटियां दा रस पे उना दी तासीर भी लेके आम दी है जड़ी इस दा कोई पान करदा इस जलदा तो श्रीर नमा नरोआ हुंदा है श्रीर दुटे इस जलदा अमरत में प्रभाव पेंदा है एकल वक्री है उस जमानी ज़ किया गया सी इस दिच कपड़ा ने चोड़ना और थुक सुटना महापाप है जद कि अग्म बड़े बड़े शेहरां दे गटर इस गंगा दिच पैर है ने महापाप व्यापक पद्दरते हो रहे है महान गुना व्यापक पद्दरते हो रहे है अमरत में जल नों किसे हद तक विश बनाया जा रहे है मनुक ने जैसे अपना जीवन विश बना ले है ए अमरतमई हवा नो अमरतमई जल नो थाँ थाँ थे विश बनान दे जहे तुले होया किदरे दी हवा खराब कीती और किदरे नदी नालिया दे जल दे परवा नो इसने खरवाब कीता है गंदा कीता है मलीन कीता है खेर एक अलग विशा है ए जल अमरतमई है पिस स्वास्ते 22 भाई गुर्दासी केंडे ने 999 नदियां दे चाहूं गंदा सिर्मोर है 900 नदी 998 तीरत अंग समाई आठाट तीरत इस दे किनारे ते बने हैं डेव प्रयाग रुदर प्रयाग करन प्रयाग रिशी के शरदवार बना अरस प्रयाग राग दा संगम इतियादक छोटे वड़े तीरत इस दे थटते बने हैं तीर्थाँ दी शोबहय बनियोंगे तीरत गंगा दे तट्टे सुवाय मान्दिस रहने ठाँ ठाँ ते तीर्थाँ ते जाके लो की अपना तन्मन इशनान द्वारा सही करण दी कोशिश देच लगे रहन दें तो भाई जी के इन अठाट तीरत गंगा दे तटते बने वेने 68 तीरत अंग समाई तेहें लोग की परवान है महाँ देवले सीस चड़ाई इस दी मैमा तिन लोगां देछा है और शिवजी ने इसनों अपने मस्तक दिश्थाँ देदे देवी देव सरेवले जै जै कार बड़ी बड़े आई बड़ी मैमा बड़ी पमा देवी देवते तक उपाशना कर देने नमस्कार कर देने जद वगदा होया इतना अमरतमई जल इतनी वड़ी धा रहा तो दिस पेंदे प्रभू दी बहुत वड़ी बक्षिश बहुत वड़ी रहमत के दिने साला बड़ी गंगादा जल बोतलाच रख देगे गंदा नहीं होंदा बदबुदार नहीं होंदा वो अपनी असलियत गवांदा नहीं ऐसी एक आउस्टी है जैसे जैसे उप्राणा होंदा जाए ओदिस नवीनता निकाहर आंदा जांदा तो वाकिए यह जल जल ना होके अम्रत है लेकिन हुम भाई साथ भाई गुर्लास जी जो अपना नजरियां अंकित कर देने हैं ओभी अपनी महानता रखदा है सन गंगा बैकुंथ लख लख बैकुंथ नात लिवलाई एक गंगा नहीं लखां और एक ब्रमेदे करमंडल दा जल नहीं लखां ब्रमंडल दा जल जो ब्रमेदे हत दे चोगे एक शिवजी नहीं लखां ही शिवजी दे मस्तक दा जल और एक विश्णू नहीं लखां ही विश्णू दे चर्ना दा जल सन गंगा, बैकुंथ लख, और एक बैकुंथ नहीं, लखा बैकुंथ, लखा गंगा, लखा बिश्नु दे चर्ना दा जल, लखाई शिवजी दे मस्तक दा जल, और लखाई ब्रम्या दे कर्मंडला दा जल, सन गंगा, बैकुंथ लख, लख बैकुंथ नाथ लिवलाई, साधु धूर नपुजने, साध संगत सत गुरुशनाई, अमरत वेले, सत संग दिच बैठके, जो अपने मंदी साधना कर रहे हैं, और सुर्थ शबद दिच जोड के बैठा है, भाय गुर्दास्ची केने लोस द कदमातों, लखा गंगा कुरुआन कीतियां जा सकती हैं, सत के कितियां जा सकती हैं, वो इतना महान है, फिर्प सत्गूर्दी बाणी टे खुल के कहें दिए, जन के चरन तीरत कोट गंगा, ऐसा जो पुर्ष है, उदे चरनादी जडी तूर है, मनो कुरूणा गंगा दा इ अक्सीर बना देगा इतनी महानता है उस समय साधना करन दी देखे आ जाए पंचियां दे खुबसूरत नगमे हैं उसे समय सुनन न मिल देने चह चहाट कलोल खेडा दे खुशी ऐसे समय अगर कोई सुता रह गया है तो उस तो जैदा होर कोई बदकिस्मत नहीं है और उस समय जो उठ बैठा है आतम चिंतन ले रुह जमीन देच उस तो ज्यादा खुशकिस्मत लबनावी ओक है ओ महान खुशकिस्मत मनुक है धन गुर्णानिक देव जी महराहिदा फर्मान परी पूरन प्रमात्मा दे चर्ना दे सबतों वड्डी जडी प्लेट है ओ भेट अमरत वेलाईगे बस उस समय नों तो प्रमात्मा देगों रख भाहो उस समय प्रमात्मा देगे धनक मान दा अलग वत वकत भोजन छकन दा अलग श्रीरक करियावान दे अलग समय और समाजिक संबंद आर्थिकरिष्टे राजनीती दा वेवेला इस दे ले अपने अपने समयन है पर राद दा चौथा पैर प्रभु नाल मिलन दा समय इश्वर नाल जुडन दा समय इस समयनों तो इश्वर दे ही अरपन कर प्रभु दे अरपन कर ए समा अपने कोलना रखें, सुपता ना रह जाएंगे, उठ उस समय, और ए उठना एक बंदगी है, उठना एक अबादत है, एही कारणे कैज़ता गया, ए सुबा, सुबा, अल्ला दिये, ए सुबा, ए सवेर, ए महोरत, ब्रह्म है, ए समा अम्रदवेला है, अम्रदी बर्खा हो रही है, दरसल किनने उस समय, माया सुथी पई हो दिये, माया दे सुथे रहन तो मुराद ए है, अकसर लोग सुथे पहने, तो दुनिया जे सुथी पई है, तो बोल भी बंद ने, क्रीबन क्रीबन, नवे फिसदी जो मनुख दे बोल होंदेने, समाजिक होंदेने, पतावरन मलीन होंदा है, उन्हा बोला दिया तरंगा, चारों पासे छा जा दियाने, नमे नमे इबादत करन वाले बंदेनों, ध्यान साधना करन वाले बंदेनों, ए बोल और उन्हा बोला दिया तरंगा, परभावत कर दियाने, नाम जुणन दे बाधा खड़ी कर दियान कि प्रमात्मा दी बक्षिश जो बरस रही है उदा तू पातर बन सकें और अपनी जोली दे जो है पास सकें धन गुरु नानिक देवजी महराज ने इसनों ऐसा के अम्रत वेला सच नाम वड़े आई वीचार अम्रत वेले उठके सच नाम दा चिंतन तो उस वड़े दिया वड़े आई दी विचार तू कर एगल वक्त ही है कि दिन भर भी तू विचार कर सकता है और ओ द्रंगा उस विचार नू गैरानी जान देनगे है जो चारो पासे पहली होई है रात मू श्री बिश्राम दे जाना चांदा है तो श्रीर्दी चेतना श्रीर्दी शक्ती सारी सुकड रही है मुश्किल है उस समय तू संगर्ष करके प्रभूदा जो है चिंतन कर सकें ए समा ए वक्त मद्द करदा है जैसे पहाड ते एक मनुक निरभार होके चल रहे है और एक ने सिरद ते एक मन दा वजन रखे होया है तो कठन होगेगा उसनों जो है चड़ना अमरत वेले मनुक निरभार होंदा है दिल दिमाग ते कोई बोज नहीं होंदा उस समा मद्द करदा है धन गुरुनानिक देवजी महराज ने इस दी महमा गाइन कर देऊ है दुनिया दियां सारियां बर्कता उस मनुक दे जोली दिच आन पेंदियाने जो उस समय उठके वह गुरुनाम्दा अभयास करदा है वह गुरुनाम्दा चिंतन करदा है इस चिंतन दौरा उस दा प्रभु नाल संबंद जुड़दा है ते प्रभु नाल संबंद जुड़न दा मतलब की ये महाशक्ती नाल संबंद और जैसे महाशक्ती नाल संबंद जुड़दा है महाशक्ती उस दिंदर प्रवेश होनी शुरू हो जान दिए इश्वर नल जुड़े हो या मनुक कमजोर नहीं हो सकदा तित्थे जोद महांबल सूर तिनमे राम रहा भरपूर जिनान दिन्द राम भरपूरों के समा जानदा है महांबली हों देने योधा हों देने सूरवीर हों देने और अमरत विले इस बरकत नों प्रात्त करके महांबली हों बन जानदे